आउज बिल्लाहिमन श्यत्रवान रुजीन बिस्मिल्ल्ला रह्मावी तो डियर स्टुडेंट्स चले शुरू करते हैं लेक्चर नमबर एट एलेक्टिसिटी और मैंने डिजम वन तो आज हमने पढ़ना है पॉटेंशिल यूट्व लेक्शन ऑफ पॉइंट चाल हमने वन प लेक्शन नाट के और स्टुड एगर हमारे पास भोसारे पॉइंट चार्जेज जासे कियो उन क्यू तो फुट अं तक तो हारे ये लगए लगए प्टयंशल व रहा है जैसे वी इस एकल टुवी वन प्लस प्लस जी टू प्लस वी तूप्लस वी थी प्लस आप टूस अप तो एन तो यह हमारे पास एक्सप्रेशन अप्पटेंशल का ड्यू तो कलेक्शन आफ पॉइंट चार्जिस और यह आप इसकी फिगर देख रहे हैं यह डिफरेंट चार्जेज जिनके डिफरेंट पॉजिशन वेक्टर्स है और वन आटू आर त्री और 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 इनके लिए ह इसे क्यों 3, q1, q4, q2 जिस सारे चार्जेज डिफरेंट को पर पढ़े हैं नेक्स्ट जो हमने चीज़ पढ़नी है वह अलेक्ट्रिक पोटेंशल ड्यू ड्यू डाइपोल के बारे में हम प्रीजिसली भी स्टडी का चुकी हैं हमने अलेक्ट्रिक फिल ड्यू ड्यू ड्य कैलकूलेट किया था और इसमें मैंने पताया था कि डाइपॲ के होता है डा capable QE होत इसके सिंदाब इसके सेहoma देम्यान सेपरिशन बारे जया रो अडिस्डियू को हम क्या कहते हैं इस किसम को हम अलेक्रिक डाइपॉल कहते हैं आप स्पोर्ज करें मारे पास और इसमें यह भी जूरी है कि आपूसर निचर के चार्ज हो यानि कि प्लस हो एक माइनस को और दिस्टन्च डी हो इसको हम क्या कहते हैं डाइपॉल अब स्पोर्ज करें मारे पास दो वो चार्ज इस प्लसक्र माइस की उनको हम ने किसे डिस्टन्स डी आपर प्लेस किया हुआ है और इसकी वजह से हमने अलक्तिर डाइपल की वजह से पोटेंशिल क्वाइब केल्कुलेट करना है एक की फिकष सकता है कि एक माइनस में डिस्टेंस डिए यह पर पंडीमाओं हमने ड्रार किया चार्ज क्यू आर्वन पॉजिज्टर रहे ce तौर इस कि आर्ट सुधितल आप अब देके वान वर फोर पर अप्सटब को नहें दो मान आड़ Church आप शुर्ट नाट माइस कूटी माइस कुवराट हुआ कर दूसको सिंपली हम एड़ कर सकते हैं उसमें डिर्च्छन तो है नहीं है तो यह आ रहे का वन ओवर फोर पाई अप्शिन अनट क्यू वन हर रोन मैनस क्यू आट तो क्यू ओवर फोर पाई अप्शिया नाट वन ओवर आर वन मैनस वन ओवर आटू और क्यू ओवर फोर पाई अप्शिया नाट इस कालसियम डे लेंगे तो आटू मैनस आर वन आर वन आटू आ लेकिए तो यह आफिकर देख रहे हैं आप यह डो डो चार्जिस के पोजिशन वेक्टर दिया हुए इंके दिस्टंस डी यह एंगल थीटा बान रहा है ठीक और चार्ज प्लस क्यूर से हमने प्रपेंडिकल ड्रा किया लाइन के ओपर जो मानस क्यूर से पॉइंट पी तक जा रही है तो यह हमारे पास एक्सप्रेशन आ गया है अब हमने आप देखें कि जो डी है वो लेंट आफ डाइपोल है इ तो हम यह कह सकते हैं कि आर वन आर टू आर वन रटू जा र स्केर के बराबर है अप्राक्सिमेशन हमने इसकर इपर लगाई एपर अप्राक्सिमेशन हमने क्या लिए यह ऐनकि जा डिस्टनस डी है वो बहुत स्मूल है किसके मगाबले में? As compared to R तो पिर हम जो R1, R2 है उसको पर यह approximation लगाएं तो इसको हम आफस्ट के बराबर ले सकते हैं और अगर आप figure देखें तो figure से R2 minus R1 R2 minus R1 अगर आप figure देखें तो R2 minus R1 यह देखें यह R2 minus R1 अगर यह triangle हम देखें यहाँ पर यह minus Q plus Q और R2 minus R1 वाई और यह D distance है तो यह R2 minus R1 हमारे पास क्या निकलेगा? यह D cos theta के बराबर हमारे पास निकलेगा यह D cos के बराबर हमारे पास निकलेगा तो V of R इस value को पिछली equation में substitute कर देए यह QD cos theta over R scale तो V of R 1 over 4 P cos theta over R scale यहाँ पर QD जो है वो P के बराबर है जो इसको डाइपल मॉमेंट कहते हैं तो V of R 1 over 4 P cos theta over R scale देखें पॉइंट चार्ज की वजह से जो फील्ड जो एलेक्रेड पोटेंशल था वो वान ओवर R से गया थे और अलेक्ट्रफ पटेंशिल जी उतु डाइपोल सज्ट नो going और आर सब्सक्राइब कोड़र पॉली वान और फोरस तो वी आफ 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 यह वान ओवर फॉर पाई अपसे नाट पी डाक और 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 क्यूट के बराबरा देगा तो यह हमारे पास आफ यह पॉजिशन वेक्टर जागा जो कर बना रहा है एंगल थीटा विद डाइपोल एक्सेस अब नेक्स हमने जो है वह स्टडी करनी है अले आफ यह उसी तरह हमने अलेक्टर पोटेंशल को भी कल्कुलिट करना है कांटिनुस चार्ड इस्ट्रीबिशन जैसे लाइन चार्ड जाए जैसे वाल्यूम चार्ड जाए जैसे सर्फस चार्ड है तो अगर हमारे बसको ऐलिमेंट डी क्यू है तो पॉइंट चार्ज है वि और तो फाइंड पॉटेंशल तो एंटार दिस्ट्रीबिशन वी एफ इंटीग्रेट वी डी मी मान ओवर फॉर पर चलाना बी और आस के अब हमने जो यह एलेक्रिक पोटेंशल है यह कांटिंश चार्ड डिस्ट्रीशन के इसको एक तो रिंग के लिए काल्कुलेट करना ह है जिसना हम एलेक्टिक फिल्ड किया था और इसी तरह हमने इसको डिस्ट के लिए कल्कुलेट करना है तो स्पोर्स करें हमारे पास रिंग है जिसको पर पॉजिटिव डिस्ट्रीट है उसके ओपर हम एक चार्ड अलिमेंट डी क्यू लेते हैं उसका पॉटेंशल से हैं तो हमारे पास आर्स के यहां पर अगर हम इसको देखें तो आस्र मारे पस यहां पर क्या आजाए का यह जेड़ स्केर प्लस जट्स के बरदर आजए तो हम ले लेंगे तो डी वी आजएगा ववन और फॉर पाई एक्षियांगे ब्राग्र की जगह वैल्यू रख द कि डिस्टिबुटेड रहे तो यह हमारे पास ऐलेक्ट्रिक पुटेंश निकला है इस यह नेक्स्ट में वह कैलकुलेट करना है ड्यूट्ट डिस्क कि डिस्क की वजया से है वहाई पास अबहने पर और सब्सक्राइब करें कि यह हमारे पेशने ये जिसक्त करें है। या प्रिदिय अर आ है और थक्राइप की वित्ष है तो आप कंसिड़ करें के ये सार्फेर र डेंसिटी जारी पता सिरुदिय स्ऩफेर चाहँ कि आतीख जो सिग्मे है तो हमने एलेक्टिक फिल्ड प्रेंशल पी फांड करना है किसी डिस्टंस जड्ड की ओपर डिस्टंस जड्ड है वाय से लेकर हमारे पास जो पी तक है वो डिस्टंस जड्ड है मैं सर्क्लर चाप ऑफिस एक अव एक इस ट्रिप यह कि सट्रिप्ट एक निया, तो फोल ढिसक आप में वेधिय का दिया, तो आरिया क geschs की दिट का, वाई उसका रेडियस है तो सर्कंफरेंस किते हैं 2PiR होता है तो डेगा 2PiYDY तो DQ होजएगा सिखमा 2PiYDY अब सिंस आल पार्ट्स अफ दिस चाईवयलिम्ट आरे डिस्टंस आर पिस्टंस आर की उपर है तो R की वैल्यू नकाले पैता करम तिरुम से तो वो Y स्केर प्लस Z स्केर आजएगी और D भी हमें पता है कि वान ओवर फॉर पाइपसिलन अडी को अवर आर है इसमें R की वैल्यू रखें डी क्यों की रखें तो जाड़े का जो मारे पास पॉटैंचल उसके लिए हमें फिर इसका इंटीडर लेना पड़ेगा और टोटल उसका रेडियस आर है तो जीरो से आर हमें इसका इंटीडर लेना पड़ेगा तो तू पाई वान ओवर फॉर पाई अपसरना नाट को बाइर नकाल लेंगे तो तो वाइश केड़ प्लस जट स्केर मानिस वान बई टू प्लस वन मानिस वान बई टू प्लस जीडो टू आर आगेगा हमारे पास इसको फर्दर एफिलना टू पाई आर स्केर माइनस जैड और अगर पॉइंट पीजे ऑफ फार मूट रूट जाएंगे डिस्क बहुत दूर चला जाएंगे जैड इस मच बच ग्रेटर दें डी रेडियस आर अफ दे डिस्क तो इसके ओपर हम लगा देंगे बाइनॉमियल थियूरम लगा कि इसको हमसाल करेंगे इसको ओपन कर देंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा जैड़ स्केर प्लस आर स्केर वान टू वान ओवर टू जैड वन प्लस वान ओवर टू आर स्केर प्लस जैड़ स्केर और यह जैड़ स्केर प्लस आर स्केर की वैयू जो है वोपर सब्सिटू perfect का देंगे तो मारे पर साथ मेरे जादेगा वी सिग्मा वार फॉर पर अप Korea गैद सव कुषा एक उपसार ना ती पयार वरųफ तो सिग्मा पाई आर सकेर्ड यह का सिग्मा पाइ आर सकेर पाई आर स्केर एरिया है तो यह कहिए सर्फस चार्ड सिग्मा सर्फस चार्ड एंस्टी है तो सिग्मा क्यू और पाई आर स्केर तो क्यों मारे पस सिंग्मा पाई आर्स के पाई आर्स के जो एडिया व्दा डिस्ट है तो वी मारे पस वान नुवर फॉर पाई अप्शन नुवर जैडिके बराबर तो टीर यह आ यह जो लेक्शन नंबर ॐट है इसके अदर यह की वीडियो होगी आज तो यह भी है वो कल तक मेरे पास स्टेंड भी आ जाएगा और वाइड पॉर्ड मैंने ले लिए और माइक भी मैंने ले लिए तो इंशाला था जब मेरे पस जीने पूरी हो जाएंगी तो मैं बगायदा आपको बोर्ड के उपर इस तरह क्लास में समझाते हैं मैं उस तरह समझाया करूं बाकी यह जो बुक के इसके अंदर एक एक स्टेप भूए रहा है कोई स्टेप मिसिंग नहीं है तो मेरा हाला है कि आपको मैथेमेटिक्स करते वह प्रशानी नहीं होती होगी बाकी कोई भी स्टूटन्ट जो मेरे से क्वेस्टन करना चाहता है रेलेटड इड़ के ओपर वो कांटेक्स कर सकता है मैं 24 गैंटे ऑनलाइन होता हूँ मैं आपके इन सारे सवालों के जो आपके पर कोई डिफिकल्टी आती है आप मेंसा डिसकस कर सकते हूं उसके बाद मैं किसे दिन जो है वो जो जो है आप लोग अपने आईडीज बना लें पहले आपकी ए किसे दिफरनट मिसाल हैं जो आप मेंसे सब्सक्रास करना चाहते हैं उनको हम भागे वाड़ सेफ के ओपर एनी टाइम आप प्रिस्चन कर सकते हैं गुग्टल ग्लास्डों में आम मेंसे सक्वास्चन कर सकते हैं वो कोई मसल नहीं है तो थैंस्ट्स डियो स्टूड़ंट आज एक ही वीडियो होगी बकिया इंशालातला हम फिर कल नेक्स्ट ये वू पढ़ेंगे बहुत शुक्रिया अपना ख्यार रखें असलाम अलेकूम वर्हूंत अल्हाँ वरगाद